ये syrup खांसी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये syrup प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये syrup सूखी खांसी को जड़ से ठीक करने का काम ये syrup करता है। और जैसे कि अगर किसी को खांसी आता है, खांसी आने की वजह से अगर उनके गले में इरिटेशन सा महसूस होता है तो उस समस्या को भी ये syrup जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि आपने देखा है कि जब किसी को खांसी की समस्या आती है तो अक्सर करके क्या होता है कि नाकों से पानी आने लगता है, या फिर हम कह सकते हैं छींकें आने लगती हैं, और या फिर आँखों से भी कई बार देखा गया है कि व्यक्ति के आँखों से भी पानी आने लगता है। तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये syrup करता है। और इस syrup का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या, मरीज को क्या रोग रहता है, या फिर किस प्रकार की खांसी रहती है, या फिर किस प्रकार की खांसी में डॉक्टर के द्वारा ये syrup मरीज को प्रेस्क्राइब किया जाता है, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, या पीना कैसे होता है, कौन इसको पी सकता है, कौन नहीं पी सकता है, डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से नो डोज निर्धारित करके दिया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे। जैसे कि अगर किसी को सूखी खांसी आता है, सूखी खांसी एक प्रकार का ऐसा खांसी होता है जो व्यक्ति को एक प्रकार से एक दिन में दो से तीन बार कंटिन्यू आता रहता है। जैसे मान लीजिए अगर कि, किसी भी व्यक्ति को सूखी खांसी की समस्या रहता है तो क्या होता है कि अगर वो ले, रात में लेटने, जब वो लेटने के लिए जाता है तो उस समय उसे इतनी ज़्यादा खांसी की समस्या आती है ना कि कई कई बार क्या होता है सूखी खांसी आने की वजह से उसके सीने में दर्द की समस्या होने लगता है। कई बार इतनी खांसी कंटिन्यू खांसी रात में आता है, या फिर उसको दिन में किसी भी टाइम अगर सूखी खांसी की समस्या आता है तो उस समस्या को जो है ना ये syrup है ये जड़ से ठीक करने का काम ये syrup करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा कि जब किसी को खांसी की समस्या आता है तो कई बार क्या देखा गया है कि खांसते खांसते उनके आँखों से भी पानी निकलने लगता है और एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि उनको छींकें आने लगती हैं। तो इन सारी कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये जो syrup है प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये syrup काफ़ी अच्छा syrup होता है। और जैसे कि कई बार क्या देखा गया है कि जब किसी को खांसी की समस्या आती है तो उस समस्या में यह देखा गया है कि उनके सीने में है ना जो जकड़न की समस्या हो जाता है या जकड़न के जैसा महसूस होने लगता है, कई बार नाक जाम हो जाता है जिसकी वजह से उनको सांस लेने में भी कभी कभी दिक्कत ही का सामना करना पड़ता है। तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये syrup करता है। किसी भी प्रकार की एक तरीके से खांसी हो, सूखी खांसी की समस्या हो, तो उस समस्या को, सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने का काम ये syrup करता है। ये syrup सूखी खांसी की समस्या को जड़ से ठीक करने का काम ये करता है। जब किसी को सूखी खांसी की समस्या रहती है और वो बहुत सारी मेडिसिन या फिर बहुत सारी दवाई ले चुके होते हैं, उससे उनको फ़ायदा नहीं होता है, तब उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये syrup प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये syrup काफ़ी अच्छा syrup होता है जो डॉक्टर के द्वारा सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए मरीज को प्रेस्क्राइब करते हैं। चलिए अब हम आपको इस syrup के डोज के बारे में बताते हैं। इस syrup का डोज डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से निर्धारित करके मरीज को पीने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो syrup का डोज होता है ये डॉक्टर के द्वारा मरीज़ की एज, उसकी समस्या, उसकी दिक्कत और उसकी परेशानी और बॉडी वेट के अकॉर्डिंग इस syrup का डोज डॉक्टर के द्वारा निर्धारित करके पीने के लिए बताया जाता है। लेकिन जो एडल्ट में इस syrup का डोज होता है, डॉक्टर के द्वारा जो एडल्ट में ये syrup पीने के लिए बताते हैं वो एक ढक्कन सुबह सुबह एक ढक्कन शाम को, यानी दिन में दो से तीन बार डॉक्टर के द्वारा दस एम एल पीने के लिए बताया जाए बताया जाता है। यानी दस एम एल सुबह, दस एम एल दोपहर या फिर दस एम एल शाम को। जैसे कि दिक्कत और समस्या को देखते हुए डॉक्टर इस मेडिसिन का डोज निर्धारित करके पीने के लिए बताते हैं। चलिए अब हम आपको इस syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस syrup का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि ये syrup लेने के बाद में अगर आपके पेट में दर्द की समस्या होने होने लगे, आपके नोज़िया की समस्या होने लगे, वोमिटिंग की समस्या होने लगे और एक प्रकार से आपके स्किन पर रेशेस यानी अगर आपके स्किन पर खुजली की समस्या होने लगे, या फिर आप अगर ये syrup ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपको नींद की समस्या भी आ सकता है। इसके अलावा यदि आपको और भी कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में
कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन लें, कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें। अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी है तो अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएँ, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी मेडिसिन लें।